लोकसभा चुनाव से पहले फिर योगी के कैबिनेट मंत्री OP Rajbhar आए चर्चा में। राजभर का एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से होने लगा वायरल। अनोखे अंदाज में omprakashrajbhar जनता से मांग रहे हैं वोट। अपने बेटे को जिताने के लिए राजभर गांव-गांव जाकर बहा रहे हैं पसीना। क्या घोसी से राजभर का है मामला खराब? चलिए आपको बताते हैं राजभर का वीडियो सोशल मीडिया पर क्यों हो रहा है वायरल। जैसे जैसे लोकसभा चुनाव नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे सभी पार्टियां जनता को अपनी ओर खींचने के लिए अलग-अलग हथकंडे अपना रही है। वहीं इसी बीच यूपी के नए कैबिनेट मंत्री omprakashrajbhar का एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। वीडियो में OP Rajbhar गेहूं काटते नजर आ रहे हैं, साथ ही वीडियो में बड़ी-बड़ी बातें भी कर रहे हैं। आपको बता दें कि इन दिनों लोकसभा चुनाव का दौर चल रहा है और सभी नेता इन दिनों चुनावी प्रचार कर रहे हैं, तो वहीं राजभर भी इन दिनों खूब चुनावी प्रचार करते दिखाई दे रहे हैं। दरअसल चुनाव प्रचार के दौरान omprakashrajbhar घोसी लोकसभा क्षेत्र के रतनपुरा गांव में चुनाव प्रचार कर रहे थे, तभी राजभर ने अपने काफिले को एक खेत में रुकवा दिया। इसके बाद राजभर हंसिया लेकर गेहूं काटने लगे। वीडियो में राजभर यह कहते सुनाई दे रहे हैं कि मैंने यह सब काम करके छोड़ दिया है। उनका ये वीडियो अब सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल होने लगा। वीडियो में omprakashrajbhar किस तरह से खेत में बैठकर गेहूं काट रहे हैं, राजभर को देखने के लिए खेत में भीड़ जुट गई और गेहूं काटने के दौरान ही राजभर सभी से वोट डालने की अपील भी किए। आपको बता दें कि इससे पहले भी राजभर का एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हुआ था, जिसमें राजभर गांव वालों के बीच जमीन में बैठकर खाना खा रहे थे। राजभर मऊ जिले के मोहम्मदाबाद गोहरना गांव में रीता बनवासी के घर पर जनसंपर्क कार्यक्रम में शामिल हुए थे। आपको बता दें कि जब जब चुनाव आते हैं तो इस तरह की तस्वीरें खूब सामने आती हैं। जनता को लुभाने के लिए नेता मंत्री सभी लोग वोट मांगने के लिए गांव-गांव घर जाते हैं। वहीं जब से राजभर bjp के कैबिनेट मंत्री बने हैं, तब से राजभर अपने बयानों से हमेशा चर्चा में बने हुए रहते हैं। अब उनका ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। दरअसल bjp की ओर से लोकसभा चुनाव को लेकर राजभर को एक ही सीट दी गई है, वो है घोसी। घोसी सीट से राजभर ने अपने बेटे अरविंद राजभर को चुनावी मैदान में उतारा है। अपने बेटे को जिताने के लिए omprakashrajbhar जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं और घोसी में चुनाव एक जून को होना है। वहीं दूसरी तरफ राजभर के बेटे को टक्कर देने के लिए सपा ने राजीव राय को चुनावी मैदान में उतारा है। घोसी लोकसभा सीट इस समय samajwadiparty के खाते में है, क्योंकि पिछले साल इस सीट पर उपचुनाव हुए थे तो घोसी samajwadiparty के खाते में आ गई थी, इसलिए अब वहां से राजभर की राहें और कांटों भरी है। वहीं अगर पिछले लोकसभा चुनाव की बात की जाए तो साल 2019 के चुनाव में बसपा के टिकट पर अतुल राय और bjp के हरिनारायण राजभर के बीच महामुकाबला हुआ था। अतुल राय को एक लाख बाईस हजार पाँच सौ अड़सठ मतों के अंतर से जीत मिली थी। अतुल राय को चुनाव में पाँच लाख तिहत्तर हजार आठ सौ उनतीस वोट मिले थे, तो bjp के हरिनारायण राजभर ने चार लाख इक्यावन हजार दो सौ इकसठ वोट हासिल किए थे। कांग्रेस के बालकृष्ण चौहान तीसरे स्थान पर रहे थे। वहीं इस बार सपा ने राजीव राय को उतारा है, तो वहीं दूसरी तरफ bjp से गठबंधन कर OP Rajbhar ने अपने बेटे अरविंद राजभर को चुनावी मैदान में उतारा है। आपको बता दें कि जब राजभर के बेटे का घोसी से नाम फाइनल हुआ था तब से ही चर्चा में है, क्योंकि घोसी की जनता से राजभर को चुनावी मैदान में उतारने का विरोध जताया गया था। bjp के ही कार्यकर्ताओं का कहना था कि राजभर के बेटे की जगह bjp का ही कोई प्रत्याशी उतारा जाए, जिसके चलते अब घोसी में bjp के कार्यकर्ता नाराज चल रहे हैं।
वहीं राजभर के बेटे अरविंद राजभर को घोसी में जिताने के लिए उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक भी चुनावी प्रचार कर रहे हैं। फिलहाल अब देखने वाली बात होगी कि क्या इस बार के लोकसभा चुनाव में राजभर के बेटे खरे उतर पाते हैं या नहीं। आप सभी को क्या लगता है, घोसी लोकसभा सीट में किसकी जीत होगी, सपा या फिर ओम प्रकाश राजभर? हमें comment कर जरूर बताएं। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।